Hello everyone, welcome to fine art study. जैसा कि आप सबको पता है कि 26 जनवरी को 2021 के पद्म पुरस्कारों की घोषणा हुई है। ये अलग अलग कैटेगरी में दिए जाते हैं, जो कि padmashree, padma vibhushan और padma bhushan ये जो पुरस्कार हैं वो दिए जाते हैं। तो aaj is video main hum padmashree और padma vibhushan जो आर्ट कैटेगरी में पुरस्कार दिए जाएंगे उनके बारे में हम विस्तार से पढ़ेंगे। जो ये पुरस्कार हैं इनसे आने वाले सभी एग्ज़ाम्स में, आप कोई भी एग्ज़ाम दें तो सभी एग्ज़ाम्स में इनमें से कोई कोई ना कोई क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। तो सबसे पहले देखिए, सबसे पहले नाम है हमारा भूरी बाई। तो भूरी बाई जो है वो पिथौरा चित्र की कलाकार हैं। ये मध्य प्रदेश के झाबुआ ज़िले के पितौल की हैं और ये इनकी जो जाति है वो ये आदिवासी भील जाति की महिला हैं। जो आदिवासी ये सबसे बड़ी जाति मानी जाती है, आदिवासी जाति सबसे बड़ी ये भील जाति होती है। तो भील जो जाति है इसमें महिलाओं को ये सब काम करने की अनुमति नहीं होती। पुरुष इसमें ये सब चित्र वगैरह का जो पेंटिंग वगैरह का काम होता है, पुरुष पुरुष ही ये सब काम करते हैं। तो जो भूरी बाई हैं इन्हें काफ़ी शौक़ था पेंटिंग वगैरह का, तो ये जंगल में जाकर पेड़ों पेड़ों के ऊपर जो पेंटिंग है वो बनाती थी। उसके बाद ये मजदूरी के लिए भोपाल आई। तो भोपाल के जो भारत भवन है उसके उनके निर्माण कार्य के दौरान ये ज़मीन पर चित्र बनाया करती थी। तो एक दिन इन्हें चित्र बनाते जो चित्रकार प्रसिद्ध चित्रकार थे जगदीश स्वामीनाथन, उन्होंने इसे देखा और इनकी कला को प्रोत्साहन दिया। तब से ही इनकी जो कला है वो आगे बढ़ती रही। इनका जो प्रमुख विषय की अगर हम बात करें तो ये प्रमुख प्रमुखतः जानवर व वृक्षों, जो भील के भीलों के देवी देवता होते हैं, पोशाक, गहने, भीलों के नृत्य उत्सव, इन सब इन सब विषयों को लेकर ये चित्र बनाती हैं। और सबसे ख़ास बात ये है कि जो भूरी देवी हैं वो भील जाति की पहली महिला है जो कि जिन्होंने कि कैनवास कैनवास पर काम किया है। ये मुख्यतः जब पहले खड़ जो खड़िया होती है, खड़िया, गेरू, कागज़, हल्दी, इस टाइप के जो सामान होते हैं इनसे ये चित्र बनाया करती थी। तो मध्य प्रदेश सरकार द्वारा भूरी बाई को सर्वोच्च राजकीय सम्मान दिया गया है और साथ ही इन्हें शिखर सम्मान शिखर सम्मान भी प्राप्त हो चुका है। बाई को आर्ट कैटेगरी में padmashree से सम्मानित किया गया है। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं दुलारी देवी के बारे में। तो जो दुलारी देवी हैं उन्हें भी 2021 के padmashree के लिए नॉमिनेट किया गया है। padmashree award इनको दिया जाएगा। ये जो पद्म दुलारी देवी हैं ये मल्लाह जाति की हैं।
और बिहार के ये मधुबनी ज़िले के रांटी गांव की हैं। इन्हें मिथिला पेंटिंग के लिए, मिथिला पेंटिंग के लिए इन्हें ये पुरस्कार दिया जाएगा पद्मश्री।
वो जे हमको ई हुआ जो हम हम हो जाएगा कलाकार तो अच्छा रहेगा हम हो जाए कलाकार तो।
देखिए, इनका जो जीवन है तो वो काफ़ी संघर्षपूर्ण रहा है। जब ये छोटी थी तभी इनकी शादी कर दी गई थी। उसके बाद ये दूसरों के घरों में झाड़ू पोछे का काम करती थी। तो 2021 में, दो हज़ार सॉरी, दो हज़ार ग्यारह में, 2011 में महासुंदरी देवी जिनको कि पद्मश्री मिला था, उनके घर इन्होंने झाड़ू पोछे का कार्य किया था। तो उनको चित्र बनाते देख ये भी जब इनको टाइम मिलता तभी ये फर्श पर चित्र बनाने का काम करती थी। तो उन्हीं से जो उसके साथ ही कपूरी देवी हैं जो कि मिथिला पेंटिंग की काफ़ी प्रसिद्ध कलाकार हैं। तो महासुंदरी देवी और कपूरी देवी इन दोनों ने ही इन्हें काफ़ी प्रोत्साहन दिया और तब से ही ये चित्र बनाने लगी। 2012 और 13 में इन्हें राज्य पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। और इग्नू के लिए एक जो पाठ्यक्रम तैयार किया गया है, तो इग्नू के पाठ्यक्रम के जो मेन पृष्ठ, मेन जो पेज है उसका मुख्य पृष्ठ है, उसके लिए भी इनकी पेंटिंग, इनकी पेंटिंग उस पर छप चुकी है। इन्होंने करीब सात हज़ार अलग-अलग विषयों पर पेंटिंग की है। 1999 में ललित कला अकादमी का पुरस्कार भी इन्हें मिल चुका है। गीता वुल्फ की बुक है फ्लोइंग माई पेंट ब्रश, जो कि दुलारी देवी के जीवन से, जीवन पर आधारित है। सतरंगी पेंटिंग में भी इनकी पेंटिंग को जगह मिली है। ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर की कलाकार हैं। ये देश और विदेश में अपनी कला का प्रदर्शन कर चुकी हैं। देखिए, मधुबनी पेंटिंग की अगर हम बात करें तो ये बिहार की लोक कला, लोक शैली है, लोक कला है बिहार की। ये exam में काफ़ी क्वेश्चन पूछा जाता है कि मधुबनी किस ज़िले से संबंधित है, तो वो बिहार से संबंधित है। और मधुबनी पेंटिंग के लिए अब तक कुल सात लोगों को जो है वो padmashree award मिल चुका है। नेक्स्ट हम बात करते हैं राधे देवी के बारे में। तो वो जो राधे देवी हैं वो मणिपुर के थोउबल ज़िले की हैं और इन्हें जो स्थानीय लोग हैं जो वो इन्हें प्यार से अबोक राधे भी बुलाते हैं। और ये पोटलोई एक पोटलोई कढ़ाई के लिए ये जो है फेमस है, या पोटलोई कढ़ाई के लिए इन्हें 2021 का padmashree award दिया जाएगा। पोटलोई एक तरह का जो पारंपरिक शादी के लिए तैयार जो वस्त्र है वो तैयार किया जाता है, तो उस पर जो कढ़ाई की जाती है उस कढ़ाई को पोटलोई बोलते हैं। इन ये लगभग हज़ार से अधिक जो पोशाकें हैं वो तैयार कर चुकी हैं। ये 88 साल की हैं।
जो पोटलोई है उसकी अगर हम बात करें तो पोटलोई एक बेलना का स्कर्ट होती है, वो ब्लाउज़ और उसके कमर के चारों एक बुना हुआ बेल्ट होता है और एक मलमल होता है। ये मोस्टली लाल, गुलाबी और हरे रंग में कढ़ाई की जाती है और फिर उसको सजाया जाता है। जो राधे देवी हैं वो इस पोशाक तैयार करने के अलावा ये चावल और भूसे के उपयोग से गुड़िया भी बनाती हैं, जिसकी कि जो स्थानीय जो वहाँ का मणिपुर का जो स्थानीय है लोग हैं उनमें काफ़ी डिमांड है। और मणिपुर नृत्य जो होता है खम्बा धोबी, उसके लिए भी ये जो वेशभूषा है वो तैयार करती हैं। तो अब ये भी ध्यान रखिएगा कि खम्बा धोबी ये कहाँ का लोक नृत्य है, तो ये मणिपुर का लोक नृत्य है। उसके बाद बात करते हैं हम करतार सिंह की। तो करतार सिंह जो है वो उन्हें भी 2021 में पद्मश्री के लिए नॉमिनेट किया गया है। तो ये जो हिमाचल प्रदेश है, हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर ज़िले के नादौन के हैं और ये बांस की कलाकृतियाँ बनाने के लिए फेमस हैं। और इनके जो विषय हैं तो ये बांस से बांस से भगवान की मूर्ति, एफिल टावर, ताजमहल जैसी ये कृतियाँ बनाई इन्होंने बनाई है। और एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स की ओर से इन्हें ग्रैंड मास्टर का भी खिताब मिल चुका है। बांस के टुकड़ों से बोतल के अंदर मंदिर बनाने के भी इन मंदिर बनाने का जो रिकॉर्ड है वो भी करतार सिंह के नाम है। अभी कुछ टाइम पहले भी इन्होंने नरेंद्र मोदी की भी एक जो आकृति है वो बनाई थी, तो वो भी काफ़ी चर्चा में रही थी। उसके बाद बात करते हैं हम लाजवंती देवी के बारे में। तो लाजवंती देवी जो हैं वो फुलकारी के लिए फेमस है। फुलकारी होती है फूलों की, जो वस्त्र पर फूलों की कढ़ाई करते हैं उसे फुलकारी कहते हैं। इन्हें भी, लाजवंती देवी को भी 2021 का padmashree award से है वो अवार्ड मिलेगा। ये पंजाब के पटियाला की त्रिपुरी की रहने वाली है। 1995 में राष्ट्रपति पुरस्कार से इन्हें नवाजा गया है। 2001 में backward woman welfare handicraft society का इन्होंने गठन किया था और राष्ट्रीय पुरस्कार इनको मिल चुका है। इन्हीं के परिवार के तीन अन्य सदस्यों को भी फुलकारी जो कला है उसके लिए तीन बार अवार्ड मिल चुका है। तो एक क्वेश्चन आप ये कई बार exam में पूछा जाता है अलग-अलग exam में कि फुलकारी काफ़ी फेमस है, फुलकारी कहाँ की है, लोक कला है, तो ये पंजाब की लोक कला है। उसके साथ ही नेक्स्ट है बी मजम्मा जोगती, इन्हें भी आर्ट कैटेगरी के लिए पद्मश्री दिया जाएगा। तो ये कर्नाटक की हैं और लोक कला के लिए ये प्रसिद्ध हैं और इनकी सबसे खास बात है कि ये एक ट्रांसजेंडर हैं।
उसके बाद बात करते हैं, देखिए एक संजीदा खातून भी है जो कि बांग्लादेशी संगीतकार है, इन्हें भी आर्ट कैटेगरी के लिए 2021 का पद्मश्री दिया जाएगा। इन्होंने 1971 में बांग्लादेश के मुक्ति संग्राम शिल्पी संगठन के संस्थापकों में से ये एक थी। उसके बाद हम बात करते हैं रामचंद्र मांझी के बारे में, काफ़ी फेमस इनका नाम अब आ रहा है कि ये जो रामचंद्र मांझी हैं ये बिहार के हैं, बिहार के तुजारपुर गांव के निवासी हैं और ये जो हैं वो औरतों का वेश धारण करके फिर नाचते थे, तो उसके लिए ये लोक कला जो है वो बिहार की है। अब ये इन्हें 94 जो वर्ष की उम्र है इनकी, अब इन्हें पद्मश्री दिया जाएगा। 10 वर्ष के थे तब इन्होंने भिखारी ठाकुर नाटक मंडली के सदस्य ये बने थे और तब से ये लगातार 94 साल की उम्र तक ये इस कला का प्रदर्शन करते आ रहे हैं। उसके बाद बात करते हैं नारायण देवनाथ के बारे में, तो इन्हें भी 2021 का padmashree award दिया जाएगा। ये वेस्ट बंगाल के हावड़ा ज़िले के हैं और इन्हें जो है वो कामिक सॉरी कॉमिक्स कला कॉमिक्स कलाकार, लेखक और चित्रकार, जो नारायण देवव्रत हैं वो कॉमिक्स हैं, कॉमिक्स कलाकार, लेखक और चित्रकार हैं। ये कलकत्ता के इंडियन आर्ट कॉलेज से इन्होंने शिक्षा ली थी, लेकिन इन्होंने जो है अपनी डिग्री पूरी नहीं की थी। इन्होंने इनको कार्य करने का अपने ये जो कल, जो कला ये चित्र बनाते थे इन सब में ये इतना बिजी थे कि इन्हें टाइम नहीं मिलता था और तो इन्होंने अपनी डिग्री पूरी नहीं की और अपने कॉलेज से इन, इन्होंने पढ़ाई इन्होंने छोड़ दी थी। काफ़ी वहाँ के जो धारावाहिक हैं, काफ़ी जो सीरियल्स आते हैं उनमें इन्होंने कॉमिक स्ट्रिप के लेखक और चित्रकार के रूप में कार्य किया था। तो लंबे समय तक वहाँ के सीरियल्स में जो लंबे समय तक चलने वाली कॉमिक स्ट्रिप का स्ट्रिप का जो विश्व रिकॉर्ड है वो भी नारायण देवनाथ ने बनाया है। इनके अगर हम कुछ प्रसिद्ध कॉमिक कृतियों की अगर बात करें तो पातालचंद, द मैजिशियन, बहादुर बेरल और केमिकल दादू, तो इस तरह की जो हैं ये कफ कई इनकी कृतियां हैं जो कॉमिक्स हैं वो बहुत फेमस हैं। इन्हें बाल साहित्य के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिल चुका है और बंग भूषण सम्मान भी इन्हें मिल चुका है। नेक्स्ट हम बात करते हैं सुदर्शन साहू के बारे में। ये बहुत फेमस है, इन्हें 2021 का padma vibhushan पुरस्कार दिया जाएगा। ये ओडिशा के प्रमुख मूर्तिकार हैं। इनका जो जन्म है वो 11 मार्च 1939 को पुरी में हुआ था, उड़ीसा के पुरी में। इन्हें राष्ट्रीय पुरस्कार 1981 में पत्थर पर नक्काशी के लिए दिया गया था। 2003 में शिल्प गुरु पुरस्कार इन्हें मिला था। 2012 में उड़ीसा ललित कला अकादमी द्वारा धर्मपद पुरस्कार इन्हें मिला था।
और 2021 में अब इन्हें padma vibhushan दिया जाएगा। इनके जो मोस्टली सब्जेक्ट होते हैं, जो मूर्तियाँ ये बनाते हैं, तो उनके मोस्टली सब्जेक्ट पौराणिक होते हैं। पौराणिक कथाओं पर आधारित ये चित जो मूर्ति हैं वो बनाते हैं। और साथ ही देखिए इन्हें 1988 में padmashree भी मिल चुका है। 1977 में पुरी में एक क्राफ्ट म्यूजियम के म्यूजियम भी इन्होंने स्थापित किया था। और 1991 में भुवनेश्वर में भुवनेश्वर के उड़ीसा में, उड़ीसा सॉरी भुवनेश्वर में उड़ीसा सरकार के सहयोग से इन्होंने आर्ट एंड क्राफ्ट कॉलेज स्थापित किया था, जहाँ जहाँ पर कि ये पत्थर, लकड़ी, फाइबर, ग्लास आदि में जो मीडियम है इनमें मूर्तियाँ बनाने की शिक्षा देते हैं। तो ये थे हमारे कुछ महत्वपूर्ण सम्मानित सम्मानित लोग जिन्हें कि पद्म पुरस्कार दिया जाएगा। तो I hope कि आपको ये Video अच्छा लगा होगा और साथ ही हेल्पफुल भी होगा। अगर आपको Video पसंद आए तो चैनल को लाइक ज़रूर करें, साथ ही अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching करें। Thanks for watching.